Everyone, welcome to learn E spot. आज के हम अपने सेशन में पढ़ेंगे कि भारत के राष्ट्रपति के वीटो पावर्स क्या हैं। ये वीटो पावर क्या होती है, आइए जानते हैं। वीटो वीटो एक लैटिन शब्द है, मतलब लैटिन शब्द है, लैटिन एक भाषा है और उसका एक शब्द है जिसका पूरा अर्थ होता है कि मैं निषेध करता हूँ, अर्थात मैं मना करता हूँ या मैं मना करती हूँ। अर्थात ये एक ऐसी शक्ति है जो यदि किसी के पास हो तो वो उसका प्रयोग करके यदि किसी कानून को रोक भी सकता है, किसी कानून को टाल भी सकता है। ये एक ऐसा अधिकार है जिसे हम बोलते हैं वीटो पावर। आप यहाँ इमेज में देख ही रहे होंगे ना, ये शक्तिमान की फ़ोटो है। शक्तिमान सबसे शक्तिशाली होता था ना, शक्तिमान के पास हर शक्तियाँ होती थी। तो इसी तरीके से इसी को रिलेट करके हम लोग वीटो पावर्स पढ़ेंगे। तो आज जो हमें पढ़ना है राष्ट्रपति के वीटो पावर्स के बारे में। तो राष्ट्रपति के तीन जो वीटो पावर्स हैं, आइए उनके बारे में जानते हैं और एक छोटी सी वीडियो में इन सब तीनों वीटो पावर्स को जान लेते हैं। पहले आता है हमारे पास एब्सोल्यूट वीडियो वीटो। Absolute veto को हिंदी में बोलते हैं अत्यांतिक वीटो। क्या बोलते हैं? अत्यांतिक वीटो। एब्सोल्यूट का मतलब ही होता है संपूर्ण, मतलब अगर मैंने कह दिया हाँ तो हाँ, और अगर मैंने कह दिया ना तो ना, मतलब हाँ तो हाँ के आगे ना नहीं होगा, ना तो ना के आगे हाँ नहीं होगा। अब इसका अर्थ क्या होता है? इस शक्ति का अर्थ होता है कि यदि राष्ट्रपति संसद द्वारा अगर कोई विधेयक पारित होता है तो उसको अपने पास रख लेता है। अब जब राष्ट्रपति ने सिग्नेचर ही नहीं किया तो ना वो विधेयक पास जो है पारित हो पाएगा, ना वो कानून का रूप ले पाएगा। तो this veto means that when the president keeps a bill passed by the parliament with him, because of this the bill and an act, the act is not known, तो बिल बन ही नहीं पाएगा। जब राष्ट्रपति की, भाई हमारे देश में क्या होता है, राज्यसभा लोकसभा में चर्चा होती है, उसके बाद राष्ट्रपति उस बिल पर सिग्नेचर करता है और वो हमारा एक्ट, वो विधेयक क्या बन जाता है, हमारा कानून बन जाता है। परंतु जब राष्ट्रपति अपनी एब्सोल्यूट पावर पे आ जाता है कि राष्ट्रपति उस विधेयक को अपने पास ही रख लेता है, तो क्या होता है, ये इसकी एब्सोल्यूट पावर होती है, एब्सोल्यूट वीटो शक्ति का प्रयोग है। 1954 में जब राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने इसी इसी तरीके के वीटो पावर का प्रयोग किया था। अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि 1954 में ऐसा कौन सा रीज़न था जो राष्ट्रपति ने, कौन सा ऐसा विधेयक का क्या नाम था जिसमें राष्ट्रपति ने इस वीटो का प्रयोग किया था। आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है suspension veto. Suspension veto, suspension veto का मतलब है टाल देना या टालना नहीं, सस्पेंशन मतलब होता है उसको पुनः वापस, इसको हिंदी में बोलते हैं सस्पेंशन वीटो को निलंबनकारी वीटो। होता क्या है कि जैसे लोकसभा से बिल पारित हुआ या राज्यसभा से बिल पारित हुआ और राष्ट्रपति के पास पहुंचा। अब राष्ट्रपति ने सोचा कि नहीं नहीं, ऐसा लगता है कि इसमें कोई जल्दीबाजी कर दी गई और हमें इस इस विधेयक को और थोड़ा इम्प्रूव करना चाहिए या इसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स ऐड ऑन करने चाहिए। तो राष्ट्रपति क्या करता है, उस वीटो को, उस विधेयक को सीधे कहाँ भेज देता है, फिर से भेज देता है संसद में चर्चा करने के लिए। ठीक, अच्छा इसमें कुछ चीज़ें हैं कि अगर संसद में चर्चा करने के लिए भेज दिया और संसद में क्या हुआ, फिर से चर्चा हुई और फिर से अपने राष्ट्रपति के पास भेज दिया, तो फिर राष्ट्रपति को उसको स्वीकृति देनी होती है। दूसरी चीज़ ये है कि धन विधेयक के मामले में ये जो वीटो है ना, वो बिल्कुल भी काम नहीं करता है। ठीक, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट आते हैं पॉकेट वीटो। ये आप देख रहे हैं ना, बहुत रिलैक्सिंग में ये मैन जो है बैठा हुआ है। पॉकेट वीटो का मतलब होता है कि बिल्कुल टाल देना। मतलब इस शक्ति में क्या होता है कि ना तो राष्ट्रपति अपनी अस्वीकृत करता है और ना ही क्या, क्या मना करता है। मतलब वीटो पावर ये जो है पॉकेट वीटो, वो अनिश्चित काल के लिए राष्ट्रपति के पास रखा रहता है। 1986 में राष्ट्रपति जैल सिंह द्वारा भारतीय डाक अधिनियम के संदर्भ में इस वीटो का प्रयोग किया गया था। मैं एग्जाम्पल भी आपको बता रही हूँ। भारत में क्या होता है, ये अनिश्चित काल है। अनिश्चित काल के लिए राष्ट्रपति अपने पास ये विधेयक रख सकता है, ठीक है, लेकिन अमेरिका में क्या है, इसे 10 दिनों के लिए रखते हैं। इसलिए अमेरिका वाले वीटो पावर को क्या बोला जाता है, शॉर्ट, छोटी पॉकेट बोला जाता है, और भारत में क्या बोला जाता है, पॉकेट वीटो बोला जाता है। ठीक है, तो पॉकेट वीटो में क्या होता है कि जी जब राष्ट्रपति ना सहमति देता है ना अस्वीकृत करता है और एक अनिश्चित काल के लिए अपने पास विधेयक रख लेता है। सस्पेंशन वीटो में क्या होता है, जब राष्ट्रपति पुनः विधेयक को चर्चा करने के लिए राज संसद में भेज देता है। नेक्स्ट क्या है, सबसे पहला एब्सोल्यूट वीटो क्या है कि जब राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित किसी विधेयक को अपने पास रख लेता है जिससे विधेयक समाप्त ही नहीं, समाप्त हो जाता है, उसमें अधिनियम नहीं बन पाता। तो ये थे राष्ट्रपति के वीटो पावर्स। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन में हम लोग मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। Thank you so much.